Hello friends, welcome back to my channel. तो स्वागत है आप सबका मेरे किचन rupali ki recipes में। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि हम बिल्कुल market जैसा tomato ketchup घर पे कैसे बना सकते हैं। तो हम आइए आज के इस tomato ketchup की recipe को बनाना शुरू करते हैं। और हमेशा की तरह अगर आपको मेरी video अच्छी लगे तो मेरे video को लाइक और मेरे channel को subscribe ज़रूर करें। तो यहाँ पे हमने ले लिया है टमाटर। आप कोशिश करें कि आप पके हुए लाल लाल टमाटर ही लें। और टमाटर को हमने वॉश कर लिया और यहाँ पे हमने ले लिया है लहसुन, दालचीनी का टुकड़ा, लौंग, इलायची और काली मिर्च के दाने। उसके बाद हमने ले लिया है सूखी लाल मिर्च। आप जिस क्वांटिटी में tomato ketchup बना रहे हो आप उसी क्वांटिटी में आपको ये सारे मसाले भी लेने होंगे। उसके बाद हमने यहाँ पे ले लिया है काला नमक और यहाँ पे हमने ले लिया है कश्मीरी लाल मिर्च और यहाँ पे हमने ले लिया है चीनी और यहाँ पे हमने प्लेन नमक ले लिया है नॉर्मल जो हम खाने में यूज़ करते हैं। उसके बाद हमने प्याज ले लिया बारीक कटा हुआ। और अब हम यहाँ पे टमाटर को कट करेंगे जो हमने ले लिए थे। तो टमाटर को हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारीक बारीक नहीं काटना है, नॉर्मली हम इसे रफली चॉप्ड कर लेंगे टमाटर को। तो यहाँ पे हम सारे टमाटर को काट लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे टमाटर को कट कर लिया है। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई रख लिया था गर्म होने के लिए। तो कढ़ाई हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हमने जो टमाटर कट करके रखे थे उसे डाल देंगे। और टमाटर को डालने के बाद हमने ये जो मसाले लिए थे इसे भी हम डाल देंगे टमाटर में। तो यहाँ पे हमने जो दालचीनी लिया था, दालचीनी, लौंग, लहसुन, सूखी लाल मिर्च, छोटी इलायची, सभी मसालों को हम यहाँ पे डाल देंगे टमाटर में। और टमाटर के साथ हम इसे भी पका लेंगे। और इन सभी मसालों को डालने के बाद हमने जो प्याज कट करके रखा था उसे भी हम इसमें डाल देंगे और इसे हम फिर से अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम टमाटर को पका लेंगे। तो टमाटर में सारे मसाले और प्याज को डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक करके थोड़ी देर तक पकाएँगे। और अब आप यहाँ पे थोड़ी देर के बाद देख सकते हैं कि टमाटर जो है वो बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। इसे पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता और हमने इसमें नमक भी डाल दिया था। तो नमक डालने से टमाटर और भी ज़्यादा जल्दी पक जाते हैं। तो अब हम यहाँ पे गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ढक करके थोड़ी देर तक ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमने जो टमाटर पका करके रखे थे वो बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है, ये बिल्कुल भी गर्म नहीं है। तो अब हम यहाँ पे एक ग्राइंडर ले लेंगे और ग्राइंडर में हमने जो टमाटर पका करके रखे थे उसे डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने इसे ग्राइंडर में डाल दिया है और अब हम इसका एक पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पे हमने जो खड़े मसाले डाले थे उसे हम अलग निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने दालचीनी, लौंग को अलग निकाल लिया है। और यहाँ पे हमारा टमाटर का जो पेस्ट है वो भी बन कर के तैयार हो चुका है। तो हमने यहाँ पे एक छन्नी ले ली है और छन्नी के नीचे हमने एक बर्तन रख लिया है, उसमें हम इस टमाटर के पेस्ट को डाल देंगे। और इसे डालने के बाद हम इसे इस तरह से हाथों से चलाते हुए इसका जो भी टमाटर का जो रस है उसे हम छान लेंगे। और ये जो मोटा वाला पार्ट है हम इसे अलग रख लेंगे।
और यहाँ पे अब जो बाकी के बचे हुए टमाटर थे उसे भी हमने ग्राइंडर में ले लिया है और अब हम इसने इसे भी ग्राइंड कर लिया है। तो अब हम इसे भी उसी तरह से छान लेंगे छन्नी की हेल्प से और इसे भी हम लगातार हाथों से चलाते रहेंगे और इसे चलाते हुए हम इसे छान लेंगे। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने सारे टमाटर के पल्प को छान लिया है। और अब हमने यहाँ पे एक फिर से कढ़ाई ले ली है तो कढ़ाई को हम गर्म कर लेंगे और कढ़ाई हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हमने ये जो टमाटर का जो पल्प तैयार करके रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे सारे टमाटर के पल्प को। और इसे डालने के बाद अब हम इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक हम इसे पका लेंगे टमाटर के पल्प को अच्छी तरह से। तो यहाँ पे हमने टमाटर को 15 से 20 मिनट तक पका लिया था। तो अब हमने इसमें डाल दिया है नॉर्मल नमक जो हम खाने में यूज़ करते हैं और यहाँ पे उसके बाद हमने डाल दिया है काला नमक। और काला नमक डालने के बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे काश्मीरी रेड चिली पाउडर। ये ऑप्शनल है लेकिन इससे अच्छा कलर आ जाता है तो इसे भी हम यहाँ पे डाल देंगे। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप इसमें फूड कलर भी डाल सकते हो। और इस सारे नमक और लाल मिर्च को डालने के बाद अब हम इसे फिर से थोड़ी देर तक पकाएँगे। अब हमें इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, इसे हम बिल्कुल थोड़ी देर तक पकाएँगे। और उसके बाद यहाँ पे हमारा Tomato ketchup बन कर के तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे हमने डाल दिया है एक कप vineger. Vineger या फिर नमक या चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने टॉप्स का vineger यूज़ किया है एक कप। आप किसी भी ब्रांड का vineger ले सकते हो। और अब हमने यहाँ पे डाल दिया है चीनी। चीनी को आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। अगर आपको ज़्यादा मीठा बनाना है तो आप इसे इसमें ज़्यादा चीनी डालें। और चीनी को डालने के बाद हम इसे फिर से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे हमने टमाटर को थोड़ी देर तक और पका लिया था। तो अब आप देख सकते हैं कि टमाटर की जो क्वांटिटी है वो बिल्कुल कम हो चुकी है। और ये जो हमारा टमाटर है वो भी बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है, बिल्कुल मार्केट जैसी Tomato ketchup के जैसी लग रही है ये। तो अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएँ। इससे मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती है और आप मेरी इस recipe को भी एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे हमने एक प्लेट ले लिया है, प्लेट में डालकर भी हम इसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो Tomato ketchup है बिल्कुल मार्केट जैसा हमारा बन कर के तैयार हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लेंगे।
तो जैसे ही tomato ketchup हमारा ठंडा हो चुका है तो यहाँ पे हमने ले लिया है एक कांच का बॉटल। ये tomato ketchup का ही बॉटल है, हमारे घर में खाली पड़ा हुआ था तो मैंने जो tomato ketchup बना करके रखा है, मैं उसे इसमें ही स्टोर कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर इसमें आया है और ये कितना अच्छा गाढ़ा, बिल्कुल मार्केट जैसा tomato ketchup हमारा बन कर के तैयार हो चुका है। तो अगर आपको आज की मेरी इस tomato ketchup की recipe अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएँ।